देखिए, जिस तरह से कल देश की संसद में रमेश बिधूड़ी जो भाजपा के सांसद हैं, उन्होंने बसपा के सांसद Danish Ali को गाली दी, सिर्फ गाली नहीं दी बल्कि सांप्रदायिक गाली दी, उस भाषा का इस्तेमाल किया जो गली चौराहों पे इस्तेमाल की जाती है। तो मैं बहुत हैरत में हूं और मुझे देश के प्रधानमंत्री जी से पूछना है कि क्या नई संसद जिसका आप दावा कर रहे हैं उसमें गाली देने की छूट है? क्योंकि पंडित जवाहरलाल नेहरू, बाबा साहब अंबेडकर, मौलाना आज़ाद के सपने की जो संसद थी, जो बनी हुई पुरानी संसद, उसमें तो मैंने कभी किसी को गाली देते हुए नहीं सुना था। नई संसद में क्या गाली देने की छूट है? मेरा सवाल है। प्रधानमंत्री स्वयं राज्यसभा में उस समय मौजूद थे जब लोकसभा में यह घटनाक्रम हो रहा था। 100 फीट, 150 फीट की दूरी पर, मेरा मानना है 200 फीट की दूरी पर, और अगर ऐसा हो रहा है तो फिर मुझे लगता है कि संविधान, संसद की गरिमा, संसदीय मर्यादा, इन सब के मायने क्या रह जाते हैं। मेरी गुजारिश है लोकसभा अध्यक्ष से कि कड़ी से कड़ी कार्रवाई करके आप देश को संदेशा दीजिए। आपने अधीर रंजन चौधरी जी को सस्पेंड किया था बिना किसी कारण के, इधर राज्यसभा में संजय सिंह सस्पेंड हुए बिना किसी बड़े गुनाह के, राघव सस्पेंड हुए बिना किसी बड़े गुनाह के। तो ये तो मतलब इतना बड़ा मामला है, सिर्फ गाली नहीं, धमकी, गाली, सांप्रदायिक गाली, सब कुछ। देश का हर संभ्रांत व्यक्ति दानिश के साथ खड़ा है।